कई प्रत्याशियों के जीतने की संभावना है। हालाँकि धीरे धीरे ये तस्वीरें साफ हो जाएँगी कि आखिर कौन से ऐसे प्रत्याशी है जिन्हें जो, जो जनप्रतिनिधि है उन्होंने चुना है। bihar विधान परिषद चुनाव आपको बता दें कि 4 अप्रैल को हुई थी और आज वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी और जिसको लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात किए गए हैं। और पटना में कई जगहों पर वोटों की गिनती होगी। पटना में आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी में वोटों की गिनती होगी। वोटों की गिनती सुबह आठ बजे से शुरू होगी। वोटों की गिनती के लिए मतगणना केंद्र पर 12 अलग अलग टेबल बनाए गए हैं। हर एक मतगणना टेबल पर एक मतगणना पर्यवेक्षण और दो मतगणना सहायक रहेंगे। सभी टेबल पर उम्मीदवारों के काउंटिंग एजेंट रहेंगे जो वोटों की गिनती की प्रक्रिया को देख सकेंगे। वो अपने निर्धारित टेबल पर नतीजों का अवलोकन कर सकेंगे। प्रथम गणना के बाद मतगणना टेबल से काउंटिंग एजेंट बाहर हो जाएँगे। द्वितीय व आगे की गणना केवल सहायक निर्वाची पदाधिकारी के टेबल पर होगा। bihar में हर जगह काउंटिंग में ऐसा ही होगा। बता दें कि विधान परिषद चुनाव के वोटों की गिनती में कल संक्रमणीय अनुपातिक मतदान प्रक्रिया के आधार पर विजेता का फैसला होता है। वोटर एक मत पत्र पर प्रथम, द्वितीय, तृतीय एवं चतुर्थ कुल चार वरीयता के उम्मीदवार चुनता है और इसी आधार पर चार वरीयता में वोटों की गिनती होता होता है। पचास फीसद से अधिक मत प्राप्त करने वालों को विजेता घोषित किया जाता है। वहीं प्रथम वरीयता में कुल मतों का पचास फीसद मत प्राप्त नहीं करने पर दूसरी व तीसरी वरीयता के मतों को जोड़कर पचास प्रतिशत तक गिना जाता है। पचास प्रतिशत तक नहीं होने की स्थिति में वरीयता मतों की गणना में सबसे कम वोट प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों को बाहर कर दिया जाता है। आखिर में बचा उम्मीदवार विजेता होता है। गौरतलब है कि इस बार 24 सीटों के लिए कुल एक सौ सत्तासी प्रत्याशियों ने अपनी किस्मत आजमाई है। कुल पाँच बूथों पर एक लाख चौंतीस हजार एक सौ छह मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया है। सहरसा मधेपुरा सुपौल निर्वाचन क्षेत्र से सबसे ज्यादा कुल चौदह प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा है, जबकि भोजपुर सह बक्सर निर्वाचन क्षेत्र से सबसे कम कुल दो प्रत्याशी ही चुनाव मैदान में है। हालाँकि मुख्य मुकाबला एनडीए बनाम आरजेडी लेफ्ट गठबंधन के बीच माना जा रहा है। और न्यूज रूम से वरिष्ठ सहयोगी अरुण चौरसिया जी हमारे साथ लाइव चैट पर जुड़ चुके हैं। यूँ तो कई सारे आ, कह सकते हैं कि उम्मीदवार है जो अपने अपने किस्मत आजमा रहे हैं, लेकिन मुख्य मुकाबला कहीं ना कहीं एनडीए और आरजेडी के बीच है। अरुण जी।
हाँ, निश्चित रूप से आपने सही कहा है कि मुख्य मुकाबला जो है एनडीए बीच में है।
जी।
और जैसा कि आपने पहले बताया 24 सीटों के लिए आज मतगणना हो रही है और विधान परिषद में जो काफ़ी दिनों से खाली पड़ी हुई है 24 सीट, वहाँ आज ये जगह मिल जाएगी, यानी 24 नए विधान पार्षद आज राज्य को मिलेंगे।
जी।
इसके लिए एक प्रत्याशी मैदान में है। राज्य के अलग अलग जो 24 सीटें हैं उसके लिए कुल एक सौ पचासी प्रत्याशी मैदान में है और उनके लिए लोगों ने वोटिंग की है। उनकी किस्मत का जो फैसला है वो जो बॉल बैलेट बॉक्स है उसमें बंद है और अब से थोड़ी देर बाद जब बैलेट बॉक्स खुलेगा तो इनकी किस्मत भी खुलेगी और 125 में से 24 ऐसे भाग्यशाली होंगे जिन्हें माला पहनाई जाएगी, जो खुशनसीब होंगे और उन्हें जीत का जीत का जश्न उनके समर्थक मनाएंगे। बाकी जो प्रत्याशी हैं उन्हें कहीं न कहीं निराशा होगी। तो इसकी पूरी तैयारी हो चुकी है और जो अभी तक कही जा रही है चुनाव आयोग के द्वारा जो कि ये संभव है कि सबसे पहले चुनाव का जो आंकड़ा है वो आरा बक्सर सीट से आवे, चूँकि यहाँ सबसे कम दो प्रत्याशी हैं। चूँकि ये जो मतगणना होती है विधान पर विधानसभा और लोकसभा के चुनाव से अलग होती है, इसकी प्रक्रिया अलग है। चुनाव भी बैलेट बॉक्स के जरिए हुई है और वरीयता के क्रम में इसमें वोटिंग होती है। तो अगर एक तरफा अगर किसी को वोट पड़ा है तो वहाँ जल्दी ये चुनाव परिणाम आ जाएंगे। चूँकि इसमें जो चुनाव आयोग की प्रक्रिया है, जो नियम है, उसके अनुसार जितने टोटल मत पड़े हैं उसमें से आधे से एक ज़्यादा मत होना चाहिए विजयी प्रत्याशियों के लिए। तो इसमें थोड़ा सा विलम्ब हो सकता है जहां ज़्यादा प्रत्याशी हैं, जो मधेपुरा का इलाका है, सहरसा मधेपुरा का इलाका, वहां सबसे ज़्यादा प्रत्याशी हैं, तो वहाँ है थोड़ा सा विलम्ब हो सकता है। लेकिन जो प्रक्रिया है अब से थोड़ी देर बाद शुरू होगी और किस्मत का फैसला जो 24 ऐसे देखना है हम लोगों को भी, पूरे राज्यवासी को देखना है कि ऐसे कौन से 24 खुद किस्मत वाले लोग हैं जिन्हें जनता ने अपना आशीर्वाद दिया है। जनता ने नहीं बल्कि जनता के जो प्रतिनिधि हैं उन्होंने आशीर्वाद दिया है। चूँकि इस विधान परिषद में जो चुनाव हुआ है उसके मतदाता आम लोग नहीं हैं, बल्कि जो चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं, चाहे वार्ड पार्षद हो, मुखिया हो, पंचायत समिति हो, जिला परिषद हो, विधान पार्षद हो, विधायक हो और सांसद हो, इन लोगों ने इन्हें चुना है और इन जनप्रतिनिधियों की क्या पसंद है ये आज पता चलेगा और राज्य को आज 24 नए विधान पार्षद मिलेंगे।
चलिए अरुण जी, हम आपसे पल पल की अपडेट लेते रहेंगे और फिलहाल तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो थोड़ी देर में ही मतगणना की प्रक्रिया शुरू होगी और देखना होगा कि आखिर किसके सिर पर जीत का सेहरा सजता है।